आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप Freecharge Pay Later को यूज कर सकते हैं या फिर अप्लाई कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में सारा कुछ कवर करने वाले हैं। इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्या क्या आप स्टेप फॉलो कर सकते हैं जिससे आपके Freecharge Pay Later को अप्रूव होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। काफ़ी लोग वीडियो देखते हैं बट इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, वहाँ पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाइएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं buy now pay later with Freecharge. इसमें आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ तक का लिमिट मिलता है और ये एक तरह का पे लेटर है। ये उन लोगों के लिए बेहतर है जिनका अभी कोई सिविल स्कोर नहीं है, और कैसे आप अप्रूवल चांसेस बढ़ा सकते हैं उस पर भी हम बात करने वाले हैं। और आप यहाँ पे चेकआउट मोर प्रोडक्ट पर चेकआउट करके आप अगर इसमें भी अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो यहाँ से आप ओपन करा सकते हैं। Axis Bank का क्रेडिट कार्ड वगैरह भी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए टाइम वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा, उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा buy now pay later check your eligibility. यहाँ पे आपको चेक your eligibility वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे फिर से आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर डाल के प्रोसीड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला जाएगा, वो ओटीपी आपको फिल आउट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर डालना होगा। पैन नंबर मैंडेटरी है, बिना पैन को आपका जो है कोई सा भी पे लेटर क्रेडिट कार्ड नहीं मिल सकता है। उसके बाद पैन नंबर डाल के आपको सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको पर्सनल डिटेल्स, यहीं पे कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ जिससे आपके अप्रूवल चांसेस बढ़ सकते हैं। पर्सनल डिटेल्स में आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए, आप अपना मैरिटल स्टेटस डाल दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपको ऑक्यूपेशनल डिटेल्स पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर आपको बिजनेस सेलेक्ट करना है या सेल्फ सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर सकते हैं। और सोर्स ऑफ इनकम आप यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हैं, बिजनेस या फिर कुछ भी डाल सकते हैं यहाँ पे आप टाइप करके। और यहाँ पे अदर्स सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे मंथली इनकम आपको यहाँ पे अस्सी हज़ार से एक लाख के बीच में डालना है। भले ही आपका इनकम हो या ना हो, इतना डाल दीजिएगा जिससे अप्रूवल चांसेस बढ़ सकते हैं। गारंटेड मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपको मिल ही जाएगा, बट ये एक अप्रूवल चांसेस बढ़ाने की एक प्रक्रिया है जिससे आप अपने चांसेस को बढ़ा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको फैमिली डिटेल्स पे क्लिक करना है और आपको अपने माता का नाम, पिता का नाम और आपको रिलेशन सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे एक रिव्यू your details करके ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे सारे डिटेल्स जो आपने फिल आउट किए हैं वो एक बार रिव्यू कर लीजिए और यहाँ पे I am Indian citizen और I read यहाँ पे दोनों टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे ये एक्सिस बैंक द्वारा ओन किया जा रहा है, यानी आपके क्रेडिट डेबिट Axis Bank द्वारा दिया जा रहा है। तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। उसके बाद आधार नंबर डाल के यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना है। उसके बाद ओटीपी जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको मैसेज के थ्रू बता दिया जाएगा कि आपको लिमिट अप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है। इसमें दो तीन मिनट लगता है, आपको तुरंत मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको शो नहीं करेगा कि आपका लिमिट अप्रूव हुआ है, बट आपको मैसेज तुरंत आ जाएगा, इंस्टेंट आ जाता है कि आपका लिमिट अप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है। आप कमेंट में बताइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से अप्लाई कीजिए और कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको ये अप्रूवल मिला या नहीं मिला। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस चैनल को टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर कंप्लीट कराने में मदद कीजिए। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।